चलिए रुक करेंगे इस बीच आ रही है एक बड़ी खबर की ओर। बड़ी जानकारी आपको यहां पर बता देते हैं। संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक आज होने जा रही है। ये बड़ी खबर, सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक जो है वो होने जा रही है आज, और आगे की रणनीति पर चर्चा। किसान मोर्चा की 9 सदस्यीय कमेटी की बैठक इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें। बैठक में आगे की जो रणनीति क्या होगी संयुक्त किसान मोर्चा की, उस पर चर्चा की जाएगी, क्योंकि किसानों की तरफ से साफ पहले ही किया जा चुका है कि जब तक संसद में तीनों कृषि कानून पूरी प्रक्रिया के साथ वापस नहीं लिए जाते तब तक किसान जहां हैं वहीं डटे रहेंगे, किसान वापस नहीं जाने वाले। एमएसपी पर कानून जो है वो लाने का काम करे सरकार, और जो किसान है वो वापस नहीं हटेंगे। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की ये महत्वपूर्ण बैठक और आगे की रणनीति जो है उस पर चर्चा की जाएगी। बता दें आपको, ये इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं। बैठक में आगे की रणनीति पर जो चर्चा है वो यहां पर की जाएगी। संयुक्त किसान मोर्चा की अहम बैठक आज होने जा रही है और आगे की रणनीति क्या होगी, किस तरीके से अपने मुद्दों को यहां पर जो मांगे हैं, अन्य मांगे हैं, उनको सरकार के समक्ष रखा जाएगा। और एमएसपी पर जिस कमेटी, एमएसपी कानून में पारदर्शिता लाने के लिए जिस कमेटी का ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है, उसको लेकर भी क्या आगे रणनीति रहती है उस पर भी चर्चा आज जो बैठक होने जा रही है उसमें की जाएगी। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। किसान मोर्चा की 9 सदस्य कमेटी की बैठक आज होने जा रही है। ये इस वक्त की बड़ी खबर। बैठक में आगे की रणनीति पर जो चर्चा है वो यहां पर की जाएगी। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं यहां पर। तो सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की अहम बैठक होने जा रही है। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको यहां पर बता रहे हैं। किसान मोर्चा के 9 सदस्य कमेटी और बैठक में आगे की रणनीति पर जो चर्चा है वो यहां पर की जाएगी। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बड़ी जानकारी आपको यहां पर बता रहे हैं। तो सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की अहम बैठक, महत्वपूर्ण बैठक जो है वो होने जा रही है। किसान मोर्चा के 9 सदस्य कमेटी की बैठक यहां पर होने जा रही है। आगे की रणनीति यहां पर क्या होगी, किस तरीके से आगे किसान मोर्चा अपनी मांगों को रखेगा सरकार के समक्ष, उस पर भी विचार विमर्श किया जाएगा। और